नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। तो दोस्तों, मानव जाति को यदि मैं आपसे पूछूं सबसे बड़ा खतरा किस चीज से है, तो हो सकता है आप में से कुछ बोले न्यूक्लियर वॉर से है, जंग से है, पर वो है, पर उससे कई गुना ज्यादा खतरा एक बहुत ही सर्टेन थ्रेट है हमारे सर के ऊपर, वो है क्लाइमेट चेंज का, ग्लोबल वार्मिंग का। और उस क्लाइमेट चेंज ग्लोबल वार्मिंग को यदि हमें कर्टेल करना है तो हमें चाहिए नेट जीरो एमिशन। तो वो नेट जीरो एमिशन के लिए रिन्यूएबल energy की तलाश हमें करनी होगी, कोई ऐसी रिन्यूएबल energy जो क्विकली हम अडेप्ट कर सकें और यूनिफॉर्मली विश्व भर में अवेलेबल हो। तो इसी सपने को पूरा करने के लिए MIT के एक स्टार्टअप Quaise Energy ने 60 मिलियन डॉलर की फंडिंग भी पा ली है। और दोस्तों, ये पृथ्वी में सबसे गहरा ड्रिलिंग प्रोजेक्ट अंडरटेक करने वाली है, 20 किलोमीटर की गहराई तक ड्रिलिंग करने वाली है। इससे पहले आज तक की सबसे गहरी ड्रिलिंग हुई है 12 किलोमीटर की रशिया में। दोस्तों, इससे 8 किलोमीटर ज्यादा ये ऐसी ड्रिलिंग है जो आज के कन्वेंशनल टेक्नोलॉजी से इम्पॉसिबल है। तो ये उसको अचीव करेगी और 20 किलोमीटर के बाद जो गर्म पत्थर होगा 500 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पर, वहां से हमें मिलने वाला है अनलिमिटेड limitless energy. और ये energy दोस्तों इतना इजीली अडेप्टेबल होगा कि जो कन्वेंशनल थर्मल पावर प्लांट्स हैं वो क्विकली इस पर स्विच भी कर जाएंगे। तो दोस्तों, जो ये स्टार्टअप का टाइमलाइन है उसके अंतर्गत दो साल में, अगले दो साल में ये ड्रिलिंग प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगी और एक प्रोटोटाइप भी बन के सामने आ जाएगा। तो क्या है ये रिवोल्यूशनरी टेक्नोलॉजी, आज की क्लास में हम इसी पर चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों, ये टेक्नोलॉजी आपके, मेरे और आने वाले जनरेशन के फ्यूचर को हो सकता है बदल दे। तो दोस्तों, न्यूज में है, आप देख सकते हैं Quaise Energy ने एक रेडिकल प्लान बनाया जिसके द्वारा वो डीपेस्ट होल ड्रिल करेगी 20 किलोमीटर की गहराई तक और वहां से uniformly available unlimited geothermal energy को टैप करने वाली है। तो आज की इस क्लास में इसी पर हम जानने वाले हैं इनकी टेक्नोलॉजी क्या है और क्या प्लान है, इस पर जानेंगे। तो दोस्तों, मेरा नाम Kinjal Choudhary है, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं pathfinder पर। तो जल्दी से जाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो दोस्तों, आप टेलीग्राम चैनल कम्युनिटी पेज पर भी जुड़ सकते हैं एंड यहाँ पर आपको लेक्चर के बाद पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। इसके सिवा अगर अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दें। हमारे सर्च एल्गोरिथम्स एंड बाकी चीजें भी जो एल्गोरिथम है यूट्यूब की वो इसे पुश करती हैं। तो IAS ड्रीम ऑफर भी है दोस्तों, one year subscription forty nine nine six five rupees में हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसमें वन ईयर जीएस है, वन ईयर ऑप्शनल है, थ्री मंथ एक्सटेंशन है और ये आपको नेवर सीन बिफोर ऑफर में मिल रहा है। K C one zero code use करें। क्यों यूज करें? क्योंकि आपको साथ में मिलता है कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट, वो ये है मेरे द्वारा हैंड होल्डिंग मिलती है, मेंटरशिप मिलती है एंड जो गाइडेंस है ये सारे subjects of GS, SA and geography optional को कवर करती है। लोन की भी फैसिलिटी है, जीरो परसेंट ईएमआई में अवेलेबल है, इसका फायदा जरूर उठाएं। तो आइए दोस्तों, इससे पहले हम टेक्नोलॉजी के बारे में जानें, जल्दी से geothermal energy क्या होता है जान जाते हैं। तो geothermal energy अगर आप देखें दोस्तों तो एक फॉरगॉटन रिन्यूएबल है, हम बात करना ही छोड़ दिए आजकल। अगर आप बात देखें किसकी होती है, solar energy, wind energy, geothermal energy क्या है सब भूल चुके हैं। तो जल्दी से देखते हैं दोस्तों geothermal energy काम कैसे करता है। तो दोस्तों, कुछ इलाके पृथ्वी में ऐसे होते हैं जिसमें कि कुछ गहराई पे एक किलोमीटर, डेढ़ किलोमीटर, 500 मीटर, 800 मीटर, डेढ़ किलोमीटर, दो किलोमीटर या फिर सरफेस पर जो पत्थर हैं पृथ्वी के, अर्थ के, वो गर्म हैं, या फिर जो ग्राउंड वाटर है वो नीचे की गहराई तक, जो जियोथर्मल रिजर्वायर है चार किलोमीटर की गहराई पर, वहां तक ग्राउंड वाटर लीक करके जाता है और गर्म होके वापस सरफेस पे आता है। तो इस प्रकार से हमें गर्म energy, गर्म पानी मिल जाता है। तो geothermal energy अगर हम देखें किस मैकेनिज्म पर बेस्ड है, कुछ इलाके पृथ्वी के ऐसे होते हैं जिनमें तीन चार किलोमीटर की गहराई पर जियोथर्मल रिजर्वायर मौजूद है, यानी गर्म पत्थर डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ डिग्री टेम्परेचर पर, डेढ़ सौ, दो सौ डिग्री के टेम्परेचर पर मौजूद है। तो उसमें हम क्या करते हैं, इस प्रकार से पानी को इंजेक्ट करते हैं और वही पानी जाता है इस जियोथर्मल रिजर्वायर में, गर्म होता है और क्रैक्स के साथ, प्रेशर के साथ रिलीज होता है और इस प्रकार से जब वापस ऊपर आता है हाई टेम्परेचर पे डेढ़ सौ, पौने दो सौ डिग्री पर, फिर जैसे ही ऊपर आता है यहाँ पर वो अचानक से ठंडा होता है, ठंडा होता है तो ये सुपर हीटेड वाटर स्टीम में तब्दील हो जाता है। आप पूछेंगे सर डेढ़ सौ डिग्री पे सुपर हीटेड कैसे है, ये स्टीम क्यों नहीं बना? क्योंकि प्रेशर भी बहुत ज्यादा है, हाई प्रेशर में डेढ़ सौ डिग्री तक पानी लिक्विड फॉर्म में ही रहता है, स्टीम नहीं बनता है। कुछ वैसे ही जैसे आपके प्रेशर कुकर में आप देखें तो हाई प्रेशर में कैसे 120 130 डिग्री तक पानी लिक्विड फॉर्म में रहता है, तो वैसे ही सुपर हीटेड वाटर के रूप में रहता है और सरफेस पे आता है और ये स्टीम में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे ही स्टीम बनता है, इससे हम यहाँ पे लगे टरबाइन को घुमाते हैं, टरबाइन घूमता है, नॉर्मल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन होती है और उससे बिजली बन जाता है। तो geothermal energy की बात करें दोस्तों तो सस्टेनेबल है, रिन्यूएबल सोर्स ऑफ energy है। ग्रीन हाउस गैस एमिशन अगर आप देखें तो बहुत कम है, तो प्लांट इंफ्रास्ट्रक्चर लगाने में ही थोड़ी बहुत रिन्यूएबल geothermal energy की प्लांट इंफ्रास्ट्रक्चर लगाने में ही CO2 release होगा। और अगर आप पर kilo watt hour of electricity देखें तो बस तेईस ग्राम है और कोल की तुलना में तो बहुत कम है, सोलर से भी कम है। सोलर प्लांट को भी लगाने में फैब्रिकेशन किया या फिर वो प्लांट के लिए जो जमीन खाली करवाई, उस प्रोसेस में कुछ कार्बन आपने रिलीज किया है, तो उससे भी आप देखें तो आधे से भी कम है। तो five percent of conventional coal fire power plant है, तो बहुत कम है, बहुत कम है। एंड ये अगेन अगर आप देखें तो ग्रीन हाउस गैस एमिशन कहीं पे 45 ग्राम भी कहते हैं, कहीं 23 ग्राम भी कहते हैं। बॉटम लाइन है it is very low, it depends upon the technology of geothermal energy that you are using. तो बॉटम लाइन इज बहुत कम कार्बन एमिशन है और इसकी पोटेंशियल है आज के टाइम में तीन से पांच percent of global demand by 2050, यानी बहुत ज्यादा नहीं है। अब इसकी जो इकोनॉमिक इंसेंटिव आप देंगे तो कहते हैं कि ten percent of global demand by twenty one hundred हम फुलफिल कर लेंगे, लेकिन आज की बात करें तो point five percent of world की बिजली जियोथर्मल से बनती है और कहीं ना कहीं इसको हम भूलते जा रहे हैं। टॉप टेन जियोथर्मल कंट्रीज भी आप देख सकते हैं। भारत की बात करें तो भारत में भी काफी जियोथर्मल रिजर्वायर्स हैं, मणिकरण, पुगा एंड ऐसे ही आप अलग अलग इलाकों में देख सकते हैं। तो यहाँ पे जियोथर्मल रिजर्वायर्स हैं, लेकिन क्या हमने इस, इस्तेमाल किया है geothermal energy को? तो मुझे कमेंट में बताएं। कोई प्लांट है geothermal energy की भारत में तो मुझे आप कमेंट में बताइएगा। तो लिमिटेशंस क्या है, क्यों हम geothermal energy को इस्तेमाल नहीं कर रहे? कारण बड़ा सिंपल है दोस्तों, geothermal energy यूनिफॉर्मली अवेलेबल नहीं है। आप देख सकते हैं भारत में कुछ जियोथर्मल रिजर्वायर हैं जिसमें भी सब के सब कमर्शियली यूजेबल नहीं है, यूटिलाइज नहीं किया जाया जा सकता है। तो आइडियल कंडीशंस जो होने चाहिए geothermal energy के वो लोकलाइज्ड हैं, कुछ ही इलाकों में मौजूद होते हैं, जहां मौजूद हैं आप देख सकते हैं पैसिफिक रिंग ऑफ फायर वाले वॉल्केनिक प्रोविंसेस जो हैं वहां पर मौजूद हैं, तो वहां पर हम कुछ geothermal energy यूज करते हैं। Otherwise uniformly globally it is not available. And इसके सिवा एक पॉसिबिलिटी भी है, अगर आप ज़्यादा यूज़ करोगे ना तो बार बार पानी इंजेक्ट करोगे तो रॉक कई बार कूल हो जाता है और आपका पूरा का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर इतना मेहनत करके बनाया सब का सब बर्बाद हो जाता है। तो आप डिप्लीट कर सकते हो geothermal energy को। तो अगर आप देखें तो ज़रूरी क्या है कि हम कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप करें कि हम यूनिफॉर्मली हर जगह geothermal energy यूज कर सके। तो दोस्तों हम अर्थ की बात करें तो अगर आप 20 किलोमीटर की गहराई पे जाएंगे तो टेम्परेचर करीबन 500 डिग्री तक पहुंच जाता है और ये यूनिफॉर्मली, ऑलमोस्ट यूनिफॉर्मली है। अर्थ में हर जगह 20 kilometre, almost, not always, almost हर जगह 20 किलोमीटर की गहराई पे 500 डिग्री की टेम्परेचर का, पत्थर का टेम्परेचर आपको मिलेगा। तो आप जियोथर्मल रिजर्वायर्स को आप पा जाएंगे, 500 डिग्री सेल्सियस का पत्थर मिलेगा। तो ये जाहिर सी बात है, आप अगर 20 किलोमीटर के डेप्थ पे पहुंच गए तो फिर तो आप इस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल कर सकते हैं। 20 किलोमीटर के डेप्थ पर पानी इंजेक्ट करेंगे और उससे पानी गर्म सुपर हीटेड वाटर सरफेस पे लाएंगे, वो स्टीम बनेगा और उससे बनेगा बहुत सारा बिजली, बहुत सारी बिजली बनती रहेगी, अनलिमिटेड बिजली बनती रहेगी। एंड ये 20 किलोमीटर पे 500 degree unlimited supply of earth heat है, ऐसा भी नहीं कि ये ठंडा होगा, ये life long and life long क्या मतलब ह्यूमन काइंड के लाइफ टाइम तक ये बिजली चलती रहेगी। And irrespective of the locational factors, कोई जियोपॉलिटिक्स भी नहीं होने वाला है कि तुम्हारे पास नहीं है, बस टेक्नोलॉजी होगी। तो जरूरी है ये टेक्नोलॉजी क्या है, Quaise Energy क्या करने वाला है, ऐसा कैसे वो 20 किलोमीटर तक ड्रिल करेगा, ऐसी कौन सी रिवोल्यूशनरी टेक्नोलॉजी है, आइए इस पर बात करते हैं। दोस्तों सबसे पहले Quaise Energy अगर आप देखें तो MIT का स्टार्टअप है एंड इसका गोल है दोस्तों अर्थ के क्रस्ट में 20 किलोमीटर की गहराई तक ड्रिल करना। आज तक जो सबसे गहरा गड्ढा है पृथ्वी में ड्रिलिंग हुई है, ये देखिए, this is Kola super deep borehole, ये 12 किलोमीटर की डेप्थ पे है, रशिया में है and deepest hole in earth है। इससे ज्यादा कहा जाता है कन्वेंशनल टेक्नोलॉजी से हम नहीं पहुंच सकते, क्योंकि 12 किलोमीटर की गहराई के बाद जो पत्थर भी हैं वो अगर आप देखें तो काफी ज्यादा हाई टेम्परेचर पे वो मेलिएबल हो चुके हैं, तो मेलिएबल होने की वजह से इजीली टूटते नहीं हैं, हाई प्रेशर पे हैं वो पत्थर, तो ड्रिल बिट्स उसको तोड़ नहीं पाते हैं। तो इसके लिए हमें कुछ अलग टेक्नोलॉजी चाहिए। तो यहाँ पे Quaise Energy ने कन्वेंशनल ड्रिलिंग मेथड को Millimeter Wave ड्रिलिंग टेक्नोलॉजी के साथ इंटीग्रेट किया है और ये Millimeter Wave ड्रिलिंग टेक्नोलॉजी वो टेक्नोलॉजी है जो कि कल को न्यूक्लियर फ्यूजन को भी पॉसिबल कर सकती है। तो Quaise इस प्रकार से 20 किलोमीटर की गहराई तक ड्रिल करेगी और limitless energy अनलॉक कर सकती है। तो इनका जो पर्पस है दोस्तों, अगर हम बात करें ये कैसे काम करता है, अगर हम इस Millimeter Wave ड्रिलिंग टेक्नोलॉजी की बात करें तो इसमें क्या होता है दोस्तों, इसका जो उद्देश्य है ड्रिल लेस बर्न मोर, यानी क्या होता है कि ये इसमें अगर आप देखें तो एक प्रकार का डिवाइस यूज किया जाता है जिसको कहते हैं गायरोट्रॉन। तो अगर हम गायरोट्रॉन की बात करें तो ये आपको मैं थोड़ा डेप्थ में दिखा सकता हूं। ये Quaise Energy का ही का बहुत बढ़िया वेल एक्सप्लेन्ड चार्ट है, इसको आप देख सकते हैं। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, एक गायरोट्रॉन का इस्तेमाल किया जाता है। गायरोट्रॉन अगर आप देखेंगे तो ये high powered millimetre waves generate करता है जो कि डाउन होल एनवायरनमेंट में सरफेस से पहुंचती है। तो पहले तीन किलोमीटर तक तो कन्वेंशनल ड्रिलिंग होगी, पहले तीन किलोमीटर तक आप देखेंगे कन्वेंशनल ड्रिलिंग होगी, नॉर्मल ड्रिलिंग जैसे हम करते हैं, ड्रिलिंग बिट होता है, काटता जाता है। उसके बाद हम Millimeter Wave टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे। तो Millimeter Wave टेक्नोलॉजी में गायरोट्रॉन का इस्तेमाल किया जाता है। गायरोट्रॉन क्या करता है, आप अगर देखें तो Millimeter Wave जनरेट करता है। ये एक प्रकार के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं। ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स क्या करते हैं कि ये इलेक्ट्रॉन्स को जो एटम में है उसको तेजी से स्पिन करवाते हैं और इतने तेजी से स्पिन करवाते हैं कि वो खुद मेल्ट करने लग जाता है। तो गायरोट्रॉन फ्यूजन रिसर्च में भी इस्तेमाल किया जाता है। कहा जाता है ये बहुत पावरफुल है, लेजर से भी कई गुना ज्यादा पावरफुल है एंड बहुत तेजी से energy ट्रांसफर करता है और इस वजह से बहुत ग्रेट एफिशिएंसी से हम रॉक्स को मेल्ट कर सकते हैं। तो इस टेक्नोलॉजी की अगर हम बात करें तो ये millimetre long wave electromagnetic radiation क्या करेगा, तो ये एटम्स को मेल्ट करवा देगा। और ये कैसे होगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होगी जो इलेक्ट्रॉन को शेक करवाएगी इन पावरफुल मैग्नेटिक फील्ड्स में जो जनरेट होंगी, उससे तीन किलोमीटर के बाद पत्थर कटेगा नहीं, जलना शुरू होगा। और अगर जलना शुरू होगा तो साथ में क्या रिलीज करेगा, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इस प्रकार से आप देखेंगे यहाँ पे तो ये argon, argon and particles, rock particles वगैरह आपको निकलते हुए देखेंगे। यहाँ से आप देख रहे हैं सरफेस से Millimeter Wave जनरेट हो रहा है और यहाँ पे आर्गन एंड रॉक पार्टिकल्स निकलते जाएंगे Millimeter Wave से, जो या तो जलेगा और जो बचेगा वो ऊपर इस प्रकार से रॉक पार्टिकल्स और आर्गन के साथ निकल जाएगा। तो इस प्रकार से आप देखें तो ये टेक्नोलॉजी क्या करेगी, पृथ्वी में blaze its way throughout, यानी जलाती हुई अंदर चली जाएगी, 20 किलोमीटर 12.4 माइल तक ड्रिल कर देगी और ये ड्रिलिंग में बस एक महीना लगेगा। तो बहुत ही जबरदस्त टेक्नोलॉजी होने वाली है। एंड इस प्रकार से हम 500 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर वाले रिजर्वायर में पहुंच जाएंगे, पत्थर का टेम्परेचर 500 डिग्रीज होगा और उसके बाद वही कहानी होगी, लिक्विड वाटर पंप करेंगे और उसके बाद जैसे ही 500 डिग्री में पहुंचेगा वो vapour like super critical state में होगा और वो परफेक्ट होगा बिजली बनाने के लिए। बहुत ही कन्वेंशनल तरीके से कोल थर्मल पावर प्लांट में टर्बाइंस तो हैं ही, बस क्या चाहिए, स्टीम चाहिए। स्टीम कहाँ से लाते हैं हम, कोल जलाते हैं, कोल जलाते हैं, पानी को गर्म करते हैं और उससे स्टीम बनाते हैं। तो बस हमें क्या करना है, आने वाले दिनों में अगर ये टेक्नोलॉजी सक्सेसफुल हो गई तो इनका कहना है 2024 तक first scale hybrid drilling rig combining conventional rotary and millimetre wave drilling capabilities deploy की जाएंगी। और इसके साथ 2026 तक इनका टाइमलाइन है कि first super hot enhance geothermal system बनेगा जो 100 मेगावाट ऑफ थर्मल energy को जनरेट कर सकेगा। और ये भी अगर सक्सेसफुल हुआ तो 2028 तक जितने भी थर्मल पावर प्लांट्स हैं उनको, क्योंकि वहां पे ऑलरेडी रिजर्व स्टीम एंड टरबाइन लगे हुए हैं जो कि स्टीम पर काम करते हैं, तो बस कोल के जगह उनको चेंज कर दिया जाएगा, उनको रीपावर कर दिया जाएगा इस प्रकार के क्लीन जियोथर्मल स्टीम से। तो थर्मल पावर प्लांट्स तो दुनिया में हर जगह हैं, तो बस ये टेक्नोलॉजी यूज की जाएगी और उससे उनको पावर किया जाएगा। तो इस प्रकार से quaise को ऑलरेडी 63 मिलियन डॉलर की फंडिंग भी मिल चुकी है और अगर ये सक्सेसफुल हो गई तो दोस्तों कह सकते हैं आप रिन्यूएबल energy का फ्यूचर पूरे तरीके से ट्रांसफॉर्म हो जाएगा और इसके साथ हमारा भी और आने वाले जनरेशन का भी। तो दोस्तों अगर आप Unacademy के बारे में कुछ भी preparation जर्नी से लेकर सब्सक्रिप्शन से लेकर लेटेस्ट ऑफर्स तक यदि कुछ भी जानना चाहते हैं तो आप हमारे काउंसलर से जुड़ सकते हैं। काउंसलर का नंबर ये रहा, उनको बस के सी वन जीरो कोड बताइएगा, आपको मेरी एडिशनल मेंटरशिप भी मिलती है। इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं। इसके सिवा Unacademy Civil Services Championship है मार्च 27 को, जरूर इसका हिस्सा बने। अगर आप इंटरव्यू देने वाले हैं तो हम फ्री ऑफ कॉस्ट रन कर रहे हैं, सारे एलिजिबल एस्पिरेंट्स के लिए फ्री है, फ्लेक्सिबल शेड्यूल है, मॉक इंटरव्यू है एंड प्रीवियस ईयर ट्रांसक्रिप्ट्स भी आपको मिलेगा। आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया इंटरव्यू पैनल है हमारा एंड इन सभी के नॉलेज के द्वारा आपको मार्गदर्शन भी मिलेगा। तो Unacademy lite prelims and CSAT है, दो प्रकार की टेस्ट सीरीज है, आप हिस्सा ले सकते हैं, 6 महीने की भी है, 1 साल की भी है। प्रीलिम्स एंड सीसैट हम दोनों कवर कर रहे हैं इन टेस्ट सीरीज में। तो 28 टेस्ट, 56 टेस्ट, दो प्रकार के टेस्ट हैं, इनका हिस्सा बना। आइकनिक सब्सक्रिप्शन है, वन टू वन लाइव मेंटरशिप है, मेंस क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस है, स्टडी प्लानर है, ये सब कुछ आपको मिलता है Unacademy सब्सक्रिप्शन पर। तो एक साल की Unacademy सब्सक्रिप्शन है forty six seven nine one rupees, लेकिन इससे 3000 रुपए ज्यादा में आपको हम combo free of cost combo provide कर रहे हैं, जिसमें प्लस जीएस भी है और ऑप्शनल भी है और 3 मंथ की एडिशनल सब्सक्रिप्शन है। आइकनिक की एक साल की कीमत है 67041 और ऑप्शनल की एक साल की कीमत है 24750। तो इनका हिस्सा बने, यूज द कोड के सी वन जीरो। UPSC CSE बैचेस भी हैं, मार्च 23 से स्टार्ट हो रहे हैं, इनका हिस्सा जरूर बने। साथ ही साथ Unacademy स्टोर है दिल्ली में, अगर अब तक विजिट नहीं किया तो अब जाएं, जरूर जाके विजिट करें। और बाकी जब भी Unacademy आए, use the code K C one zero for guidance and mentorship. Thank you so much for joining, have a great day.